बुकर पुरस्कार 2022 srilanka के Shehan Karunatilaka को दिया गया है। करुणातिलका को यह पुरस्कार उनके दूसरे उपन्यास the seven moons of Maali Almeida को दिया गया है। यह उपन्यास srilanka के गृह युद्ध में हुए जानलेवा तबाही के बीच एक कर्कश मार्मिक व्यंग्यात्मक प्रस्तुति है। पुरस्कार के रूप में पचास हजार पाउंड की राशि दी गई। Shehan Karunatilaka दूसरे श्रीलंकाई लेखक हैं जिनको बुकर पुरस्कार प्राप्त हुआ है। उन्नीस सौ बानवे में srilanka के लेखक माइकल ओडांचे को उनकी पुस्तक द इंग्लिश पेशेंट के लिए बुकर पुरस्कार दिया गया। बुकर पुरस्कार 2022 के ज्यूरी के अध्यक्ष नील मैक ने कहा कि the seven moons of Maali Almeida में जिस चीज़ की विशेष रूप से प्रशंसा की वह थी इसकी महत्वाकांक्षा का दायरा और इसके कथानक को पेश करने का तरीका। The seven moons पुस्तक का प्रकाशन सार्ट ऑफ books लंदन ने किया था। यह उपन्यास एक फोटोग्राफर की कहानी है जो अपनी मौत के बाद स्वर्ग पहुंचता है। वहां पर उसे पुरानी तस्वीरें मिलती हैं जिसमें गृह युद्ध के अत्याचारों की उसको झलक मिलती है। छह किताबें शॉर्टलिस्ट की गई थीं। The seven moons के अतिरिक्त एलन गार्नर ब्रिटेन के, इनकी पुस्तक ट्रेकल वॉकर, जिम्बाब्वे के नोवियोलेट, इनकी पुस्तक ग्लोरी, आयरिश लेखक क्लेयर कीगन की पुस्तक small things like this, USA के लेखक पर्सिवल एवरेट की पुस्तक द ट्रीट, यूएसए के लेखक एलिजाबेथ स्ट्राउट की पुस्तक ओ विलियम।